फैनली आज हम आए हैं उस टेक्निक पर बात करने जो हमने तीन दिन पहले शुरू की थी बिलकुल सही पैचान रहे हैं आप आज मैं बात कर रहे हूं लेडर टेक्निक की लेडर टेक्निक पे तीन दिन पहले मैंने बताया था जो लोग नहीं कर पाएं हैं वो लोग कुराना वीडियो देख लें दो तीन दिन पहले का लेडर टेक्निक पे मैंने वीडियो एक डाला था उसको देख ले उसको फॉलो करें पहले उसके बाद इस वाले वीडियो को और मैं तो जानती ही थी कि result amazing ही आएंगे बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनको नहीं भी result मिला होगा जो CD नहीं भी चरपाए होंगे अगर वो CD नहीं चरपाए है तो इसी technique को अभी वो और 7 days तक उसको follow कर लें अगर 3 दिन में वो CD वाली बात हुई थी आपको वो result नहीं आय करती है ladder technique यह कहती है कि आप CD नहीं चड़ेंगे I will not climb the ladder आप CD नहीं चड़ेंगे मगर जब आप इसी चीज़ को सोचते रहते हैं और रात को कुछ और सोचते हैं तो definitely आप CD चड़ गए तो जिन लोगों ने 3 दिन में ही result पा लिया तो वो तो समझ लीज़े कि वो कुछ भी manifest कर सकते हैं जिन्होंने नहीं भी result पाया है वो भी manifest कर सकते हैं हो सकता है उनको 2-4 दिन जाता लग जाए manifest सभी लोग कर सकते हैं ladder technique आपको prove कर देती है कि कैसे manifestation होता है ठीक है बहुत सारे लोग इसको not technique भी बोलते हैं means जिसमें हम मना कर रहे है आप पूरे दिन बोलते रहे मैं CD नहीं चड़ूँगा लेकिन CD चड़ गए ठीक है तो इस technique को actual manifestation में कैसे इस्तिमाल करना है आज वो आपको सिखाने जा रही हूँ जितने भी लोग manifest कर गए तीन दिन में CD चड़ चुके हैं तो वो सब लोग इस technique को follow करके कुछ भी manifest कर सकते हैं आप money manifest कर सकते हैं आप job को manifest कर सकते हैं कुछ भी manifest कर सकते हैं जो लोग नहीं कर पाए वो अभी इसको थोड़े दिन continue कर ले साथ दिन कर ले साथ दिन में वो भी CD चर जाएंगे और जैसे सीरी चड़ जाएंगे उनका दिमाग मान जाएगा कि वो भी manifest कर सकते हैं और फिर इस टेक्निक से आप कुछ भी manifest कर पाएगे तो अब हम बात करने जा रहे हैं कि इस वाले टेक्निक को अप्लाय करके कैसे money को manifest करें कैसे अपना जीरो वाला खाता पैसों से भर ले टेकनिक है बहुत ही powerful लैड़र टेकनिक से money manifest कैसे करेंगी आज वो मैं आपको सिखा रही हूँ देखेए money manifest कुछ भी manifest करना है ना चाहे money करना है चाहे कुछ और चाहे love करना है clear intention रखिए बिल्कुल clear intention पहले कि actually मैं मुझे manifest करना क्या है ठीक है उलजन नहीं जराबी कि मुझे 50,000 मिल जाएं अच्छा 60 मिल जाएंगे तो ठीक रहेगा ऐसा नहीं बेलकुल clear मुझे इतना चाहिए तो इतना ही चाहिए ifs and buts बिलकुल नहीं अब आपके पास पैसा नहीं है मान लीजिए आपके पास पैसा नहीं है आप चाहते हैं कि मेरे पास भी पैसा हो कैसे आप इस टेक्निक को अस्तेमाल करेंगे जगा जगा लिख लिख के चिपका दीजिए I am not rich मैं rich हूँ ही नहीं मैं अमीर नहीं हूँ सब जगे चिपकाई है क्योंकि आपका दिमाग तो मानता ही है आप तो मानी रहें कि आप अमीर नहीं है तब ही तो आप manifest कर रहे है आपका दिमाग तो बैठा हुआ है बिल्कुल तयार आपको ये समझाने के लिए कि आप अमीर नहीं है अगर आप ये कहेंगे ना कि मैं अमीर हूँ, I am rich तो वैसे ही दिमाग तुरंट कहेंगा कहां, कैसे, कब, कब हो गए मैं rich है ना, तो मतलब दिमाग तुरंट hurdle create कर देगा कि आप rich नहीं हो तो आप manifest नहीं कर पाते क्योंकि hurdle अंदर से ही create हो गया blockage create हो गया अंदर से ही, इसमें आप तो खुदी कहना है I am not rich, I am not rich, तो दिमाग भी खोज की बैई, ये तो बिल्दी सही बोल रहा है I am not rich, आप rich नहीं हो, तो जग़ जग़ लिखकर चिपका दो, मैं अमीर नहीं हूँ I am not rich, चाए English में, चाए Hindi में, चाए अपनी Marathi में, चाए कि CB language में जो language आपको अच्छे से समझाए, आप उसमें चिपका लो, जग़ जग़ पर चिपका लो, I am not rich पूरे दिन वहीद बोलो, जब ध्यान जाए, I am not rich काम करते करते सामने चिपका लो, वाश रूम में चिपका लो, सब जग़े उस चिपका लो, छोटे से कागज में, आपको चिप ले ले नहीं है, बनाने नहीं है, कुछ इस तरह से, इस तरह से कागज लेके इस पर लिखिए, और चिपका लो, जग़े जग़े पर चिपका लो, I am not rich, मैं rich हूँ ही नहीं, अब इससे क्या होगा, सारे दिन आप वही देख रहे हैं, सुन रहे हैं, मन में बोल रहे हैं, I am not rich, means, आपके अंदर से वो चीज acceptable है, कि आप rich है नह तो कोई blockage, कोई hurdle नहीं आएगी, अब आपने क्या करना है, रात को सोने से पहले का जो समय है, manifestation के लिए सबसे important समय होता है, चाहे दिन बर आप कुछ भी बोल रहे हैं, तो आपने लगातार क्या बोलना है, दिन बर तो I am not rich, रात को सोते वक्त visualize करना है, कि मैं अमीर हूँ, मेरे पास तो बहुत पैसा है, मैं तो पैसा ही पैसा गिन रही हूँ, चाहे तो action note भी अगर आप चाहे ना, तो अपने पास रखिए उनको रात को सोने से पहले कौन सा समय, ऐसा नहीं कि बिस्तर पर लेटे हैं, ये टैक्निक कर ली, फिर टीवी देखा, फिर सो नहीं, जब बिलकुल लास्ट सोने को इदम आखे जब बंद होने लगती है ना, वो वाला समय, manifestation का समय है, उस वाले समय पर बोलिए, मैं तो rich हूँ, visualize करिए, आखे बंद करके visualize करिए, कि मैं rich हूँ, मिरे पास बहुत पैसा है, मैं जिस चीज को सोचता हूँ, खरीद पाता हूँ, पैस ही पैसा है मेरे, बस हर तरफ से मेरे काम बन रहा है, मुझे बहुत पैसा मिल रहा है, इस चीज को खूब visualize करिए, जितना देर, जितना अच्छा visualize आप कर पाएं, अच्छे से visualize करिए, सो जाईए, बस इतना ही आपको इस technique में करना है, next day जब सो कर उठेंगे, अगर कर सकते ह है, तो सुबर जब उठें, जो उठने का जो अनमनी नीन वाला समय होता है, नीन खुल गई पर बिस्तर में पड़े हैं, वो वाले समय में भी visualize कर लीजिए, इसी technique को, रख दो यह important समय होते हैं, visualization के लिए, ठीक है, सबसे important manifestation का समय होता है, खूब अच्छे से visualize आप ने किय यह मेरे पास बहुत पैसा है, मैंने ये गाड़ी ले ली, उस गाड़ी में बैठी है, घूमिये, जो चाहें इस कलर की गाड़ी में ले चुकी हूँ, मुझे ये गाड़ी पसंती, मैं इस गाड़ी में घूम रही हूँ, मैं इधर पार्क करूंगी अपनी गाड़ी, मैं कै कैसे ढखके रखूंग मतलब सब कुछ विज्वलाइस करिए जो चीज आप चाहते हैं अपनी लाइफ में अपनी रहीसी को देखिए सोने से पहले ठीक है रात को देख लिया अगले दिन जब उठें सुबह भी अगर कर सकते हैं तो विज्वलाइस करिए उसके बाद जब बि लीजिये कारण समझ डहेना तो आपको टैक्निक समझ में आ चाहिए सबसे पहला कारण इसका है क्या आयम नौट रिच बोलने का क्या कारण है सबसे पहला जो रीजन है वो यह है कि डिटैच मेंट आप डिटैच हो रहे हैं उस ख्वाइश से जो आप चाहते हैं सबसे तो आप डिटैच नहीं हो पाते हैं उससे में अगर चाहिए तो दिन रात बस वही चाहिए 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 तो उससे होता क्या है कि आपका जो जोड़ जाते हैं तो आप डिटैच नहीं हो पाते हो तो वह चीज़ कभी मिलती नहीं है मिल नहीं पाती आसानी से त में अलग कर दिया, काट दिया, ठीक है, तो जब आप result पर ध्यान नहीं देते, तो वो चीज हो जाती है, easily manifest, पहली चीज, दूसरा reason जो इसके success का है, वो जानते ही क्या है, इस technique से ये चीज प्रूव हो जाती है, कि चाहे आप दिन भर कुछ भी सोच लें, लेकिन manifestation का जो सबस time है, वो रात को सोने से पहले का जो important time है, थोड़ा सा समय है, manifestation अच्छल उससे होता है, तो आप दिन भर कुछ भी सोच रहे हैं, लेकिन रात को उस समय आपने क्या सोचा, that is important, सबसे ज़्यादा important वो चीज है, और यही दो चीज़ें इस technique से प्रूव हो जाती है, जैसे ही आप में detach किया, आपकी manifestation, आप दिन भर बोलते रहें, मैं सीड़ी नहीं चड़ूँगा, नहीं चड़ूँगा, नहीं चड़ूँगा, लेकिन रात को आप चड़ गए, तीन दिन, दो तीन दिन में आप चड़ गए, क्या हुआ इससे, मैं इस दिन भर आपने कुछ भी बो वो detach हो चुकी, क्योंकि आपके mind ने समझ लिया, कि आपको कोई इसमें interest नहीं है, ठीक है, लेकिन आप visualize रात को कर रहे हैं, तो वो चीज़ पूरी हो जाएगी, तो hurdle नहीं आई कोई भी, hurdle इसली नहीं आई, क्योंकि दिन भर आपने इसका negative affirm किया है, बस ये technique है, इसी technique को आ manifest करने के लिए apply कर सकते है, I am not rich बोला, और रात को अपनी richness को आपने visualize किया, मुझे job नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, रात को आपने visualize किया, मुझे ये job मिल चुकी है, मैं enjoy कर रहा हूँ, ठीक है, जो भी चीज manifest करनी है, इच्छा जो भी है, मुझे कोई बड़ा सा घर नहीं चाहिए, मुझे नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, सब जगे चिपका लीजिए, रात को प्यारा सा घर जो आप चाहते हैं, उसको visualize करिए, उसमें रहते हुए, आपने आपको देखिए, कैसे decorate करेंगी, कैसे सफाई करेंगी, क्या कुछ करेंगी, जब आप नए घर में तो यही इस टेक्निक की सफलता का राज है, secret है, यह top secret, इसको समझ लीजिए, जैसे ही आप समझ जाएंगे ना, इस टेक्निक से कुछ भी manifest कर पाएंगे, तो साथ ही उम्मीद करती हूँ, टेक्निक अच्छे से समझ आई होगी, कितना भी पैसा आप इससे manifest कर सकते हैं, माल पस पचास हजार आगे, मैं बहुत खुश, मैं enjoy कर रहा हूँ, मैं यह जो भी काम के लिए आपको चाहिए, मैं वो काम कर रहा हूँ, visualize करिये रात को बस इतना ही करना है, अगर अपने जीवन की खुशी के लिए पांच मेट अच्छे से visualize कर लेते हैं, तो समझ लीजिए, व लोग अभी तीन दिन में ladder पे नहीं चरपाई है, वो लोग 7 days उसको पहले पूरा कर ले, उसके बाद इस technique को apply करें, तो साथियो मैं हूँ शालिनी, आप सब की दोस्त, अगले वीडियो में फिर मिलूँगी, प्यार भरा नमस्ते,